1 रुपये मांगता था, 2 रुपये थमा देते थे। 1 रुपया मांगता था, 2 रुपये थमा देते थे। कुछ इस तरह से पापा मुझे अमीर बना दिया करते थे। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है। कहते हैं कि सोच अगर सही दिशा में हो तो मंजिल बड़ी आसानी से मिल जाती है। इंसान की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पैसे की आज कितनी ज़रूरत है, ये बात हम में से किसी से छिपी नहीं है। हम सब दिन रात मेहनत करते हैं, सोचते हैं कि अमीर बन जाएं, पर क्या वो सोच हमारे अंदर है? हम छोटे थे तो 1 रुपये 2 रुपये में भी खुश हो जाते थे, पर आज ना जाने कितने पैसे कमाने के बाद भी हम खुश नहीं हो पाते। गरीबी ही महसूस होती है, हमेशा कमी लगी रहती है। तो कारण क्या है, फ़र्क क्या है? फ़र्क सिर्फ सोच का है, जिसके बारे में रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि अमीर लोगों के पास ज़्यादा पैसा इसलिए होता है क्योंकि वो प्रिंसिपल पर यकीन करते हैं। वहीं दूसरी तरफ गरीब लोग प्रिंसिपल को ठीक से समझ नहीं पाते। इसलिए इस बात पर जोर दिया जाता है कि केवल लिटरेट होना काफ़ी नहीं है, फाइनेंशियली लिटरेट होना ज़रूरी है। सिर्फ नंबर से कुछ नहीं होता, मार्क्स से कुछ नहीं होता। फ़र्क तो तब पड़ता है जब आप अपनी सक्सेस स्टोरी खुद लिखें। अधिकतर फैमिली में देखा गया है जो मेहनती होता है उसके पास पैसा भी ज़्यादा होता है, मगर उसका फ़ायदा क्या जब सारा पैसा लायबिलिटीज़ में खर्च हो जाए। वैसे ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज है, करके देखनी चाहिए। लायबिलिटीज़ vs assets, ये चार्ट बना करके जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि आपका खर्च करने का पैटर्न कैसा है, तरीका सही है या गलत। और तब आप ये भी नोटिस कर पाएंगे कि आपका ज़्यादा खर्च किस तरफ से हो रहा है, लायबिलिटीज़ की तरफ या एसेट्स की तरफ, और आपको अपने खर्च पर कितना खर्च करने की ज़रूरत है। तो इस पूरी बात को आसान शब्दों में समझा जाए तो ये कि अपना पैसा कैसे खर्च करें, बस यही मुद्दे की बात है और कुछ नहीं। अच्छा, एक और ज़रूरी बात है, पुराने समय में अगर देखा जाए तो लोगों के गोल होते थे, हम डॉक्टर बनेंगे, लॉयर बनेंगे, ये सारी प्रोफेशन है, पर इनका अमीरी से कोई कनेक्शन नहीं है। पर सोच यही थी कि हम डॉक्टर बनेंगे तो बहुत पैसा कमाएंगे, लॉयर बनेंगे तो बहुत पैसा कमाएंगे, बैरिस्टर बनेंगे तो बहुत पैसा कमाएंगे। इस सोच की जड़ ही गलत है। पुराने ज़माने के कई लोग आज डॉक्टर, इंजीनियर जो कुछ भी बनना चाहते थे बन चुके हैं, पर आज भी वो पैसे के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो उनकी नींव ही अलग थी। आज दौर बदल चुका है। बच्चे एथलीट बनना चाहते हैं, स्पोर्ट्स पर्सन बनना चाहते हैं, स्टार बनना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि सिर्फ अच्छी पढ़ाई और अच्छे ग्रेड्स के भरोसे बैठकर वो अपनी करियर में सक्सेस नहीं पा सकते। आज वक्त बदल चुका है। आज के ज़माने में सभी वर्किंग हैं, हस्बैंड वाइफ वर्किंग हैं, दोनों कमाते हैं, हम दोनों मिलकर ज़्यादा पैसे कमाएंगे, ज़्यादा अमीर हो जाएंगे, और सबका ध्यान सिर्फ अपने करियर पर होता है। कमाई बढ़ने लगती है, पर जाहिर है उसी के साथ साथ खर्चे भी बढ़ने लगते हैं। कहने का मतलब ये कि बिना फाइनेंशियली लिटरेट हुए आप कितने भी पैसे कमा लें वो खर्च हो जाएंगे, वो आपकी लायबिलिटीज़ में चले जाएंगे और ये एक ऐसा चक्कर है चलता रहता है। और उसके बाद सभी ये सोचते हैं कि इस मुसीबत से बाहर कैसे निकले जाए, और उसके बाद सभी ये सोचते हैं कि इस मुसीबत से बाहर कैसे निकला जाए। दरअसल लोगों को लगता है कि ज़्यादा पैसे कमाने से आदमी अमीर हो जाता है, पर रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि अमीरी एक सोच है। अमीरी अपने पैसे को सही जगह खर्च करने की समझ है। अमीरी पैसे के पीछे ना भागने की सोच है। अमीरी रिटायरमेंट लेते समय ना डरने की सोच है। अमीरी तब है जब आपका पैसा आपके लिए काम करे। तो आप जब भी खर्च करें हमेशा ये ध्यान रखें कि पैसा आपको अमीर नहीं बनाता। उसे सही जगह पर इन्वेस्ट करना, उसे सही से संभाल कर रखना या कई बार उसे गलत जगह पर खर्च ना करना भी आपको अमीर ही बनाता है। कहने का मतलब ये कि अमीरी क्या है। अमीरी वो नहीं कि आप कितना पैसा कमा पाते हैं, अमीरी तो वो है कि आप कितना पैसा बचा पाते हैं।